So hey guys welcome back to uncover tech. तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे अभी आप वायरल 3D zoom effect को अपने फोटोज़ में अप्लाई कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको सर्च करना है cap cut APK। आपको इसे गूगल पे सर्च करना है, क्रोम में जाके, फिर आपको इस तरह से स्टेप्स को फॉलो करना है। तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको डाल दूंगा, आप वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन और एक बात ये भी है कि ये ऐप इसलिए मैं यहाँ से डाउनलोड कर रहा हूँ क्योंकि ये बैन हो चुका है इंडिया में और ये इंडिया में आप इसे यूज़ नहीं कर सकते। आपको आपको इंडिया मिल भी जाता है तो उसमें भी कुछ सारे फीचर्स रेस्ट्रिक्टेड मिलेंगे, जिससे कि आप 3D जूम फीचर को यूज़ नहीं कर सकते। लेकिन मैं आपको एक तरीका बताऊँगा जिससे कि आप इस फीचर को यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद तो मैंने यहाँ पे पहले से इंस्टॉल कर रखा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको जाना है प्ले स्टोर पे, आपको आपको सर्च करना है टर्बो वीपीएन। आपको इसके लिए वीपीएन चाहिए क्योंकि ये ऐप बिना वीपीएन के काम नहीं करेगा, और अगर काम कर रहा भी है तो इसमें बहुत सारे फीचर्स आपको नहीं मिलेंगे और ये 3D जूम फीचर भी आपको नहीं मिलेगा अगर आपने वीपीएन यूज़ नहीं किया है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पहले वीपीएन सर्च कर लेना है और आपको वहाँ से उसे डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे सर्च किया है टर्बो वीपीएन, जो कि फ्री में आपको मिल जाता है प्ले स्टोर में, आपको इसे सर्च करके डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने इसे भी डाउनलोड कर रखा है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसे ऑन करने के बाद मैं इसे कैसे यूज़ करता हूँ। तो सबसे पहले आपको ऐप में जाना है वीपीएन में, और आपको उस वीपीएन को एक्टिवेट कर देना है, जैसे कि आप नॉर्मली यूज़ करते हो। तो आपको मैंने यहाँ पे अपने वीपीएन को एक्टिवेट कर दिया है। इसके बाद मैं आपको जैसे जैसे स्टेप्स बता रहा हूँ आपको उसी तरह से फॉलो करना है। तो पहले आपका वीपीएन जब कनेक्ट हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ कनेक्ट हो चुका है, कनेक्ट होने के बाद आपको उस ऐप में जाना है जो भी हमने इंस्टॉल किया था cap cut APK को कुछ देर पहले हमने इंस्टॉल किया था। तो आपको उस ऐप में जाना है और उस ऐप को खोल देना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे ऐप को खोल दिया है। उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है अपने फेवरेट फोटो, जिस फोटोज़ पर आपको इस इफेक्ट को अप्लाई करना है। उसके बाद मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया अपने फेवरेट फ़ोटोज़ को। तो मेरा यहाँ पे फेवरेट फ़ोटो मैंने ये सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे डन पे क्लिक कर दूंगा। डन पे क्लिक करने के बाद ये क्या होगा कि मेरा ये एडिटर में आ जाएगा। उसके बाद आपको इस फोटो को क्लिक करके रखना है। तो उसके बाद आपको आ, कुछ जो 3D जूम फीचर आपको दिखेगा। जैसे मैंने यहाँ क्लिक किया, आप देख सकते हो यहाँ पे स्टाइल्स का एक ऑप्शन आ चुका है नीचे। तो इस स्टाइल्स के ऑप्शन का आपको क्लिक करेंगे जब आप, तो क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे इफेक्ट मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ में एक है 3D जूम, तो यही एक मेन फीचर है जो अभी चल रहा है। तो इसे आपको क्लिक करना है, जिससे क्लिक करते ही आपका जो फोटो है उस पर ये 3D zoom effect लग जाएगा और लगेगा कि ये सिंपल फोटो भी एक 3D स्टाइल में खींची गई थी। तो मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो ये हो चुका है। अब मैं आपको इसे प्ले करके दिखाता हूँ। तो मैंने रिवर्स के आप देख लें कैसे चेंज हो रहा है ये। तो इस तरह से ये आपके नॉर्मल फोटो को भी आपका 3D जूम बना देता है। इसी तरह से आप इसे सेव भी कर सकते हो। जैसे मैंने अभी फ़ोटोज़ को बना लिया है, उसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर में एक आपको शेयर का ऑप्शन मिल रहा होगा, जिसे आपको क्लिक करते ही आपको यहाँ पे मिल जाएगा एक्सपोर्ट का ऑप्शन। यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं आपको किस क्वालिटी में चाहिए। तो मैंने यहाँ पे सेवन ट्वेंटी पी कर दिया है। उसके बाद मैं इसे थर्टी एफ पे निकाल लेता हूँ। थर्टी एफ करने के बाद मैं इसे एक्सपोर्ट जब क्लिक करूँगा तो ये कुछ ही सेकंड्स में ये एक्सपोर्ट हो जाएगी, क्योंकि बहुत छोटा सा वीडियो तो ये बहुत कम टाइम लगेगा एक्सपोर्ट होने में। तो ये हो भी चुका है। इसके बाद अपने गैलरी से इसे देख सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो please do like this video and subscribe this YouTube channel for more tech related videos. Thank you.
और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि आप इसे मल्टीपल फोटोज़ भी कैसे ऐड कर सकते हो। तो जैसे कि मैंने यहाँ पहले एक फ़ोटो लगा रखा है, उसके बाद यहाँ मैं यहाँ पे प्लस आइकन पर जब मैं क्लिक करूँगा तो उसके बाद मेरा गैलरी खुल जाएगा, वहाँ से फिर आपको एक फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे अपने फेवरेट फोटो को क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जब मैं डन पे क्लिक करूँगा तो ये फोटो भी मेरे एडिटर में आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो दोनों के दोनों फोटो एडिटर में आ चुके हैं। और उसी तरह से जैसे मैंने कुछ देर पहले अभी उसे क्लिक करके स्टाइल्स में जाकर जैसे कि मैंने वहाँ पे थ्री डी जूम फीचर को इनेबल किया था, उसी तरह से मुझे यहाँ पे भी कर देना है। तो यहाँ पे मैं जाऊँगा और यहाँ पे भी मैं थ्री डी जूम फीचर को क्लिक करूँगा, जिससे कि क्या होगा कि ये इस फोटो में अप्लाई हो जाएगा। इस फोटो में अप्लाई होने के बाद मुझे ये क्या करना है कि ये सेम स्टेप्स मुझे दूसरे फोटोज़ में भी अप्लाई कर देना है। तो जैसे ही मैं ये फोटोज़ को दूसरे फोटोज़ में अप्लाई, स्टेप्स को फोटोज़ में अप्लाई करूँगा तो वो भी इसी तरह से कन्वर्ट हो जाएगा थ्री डी जूम फीचर वाले फोटो में। तो मैं यहाँ पे अपने दूसरे फोटो में भी ये क्लिक कर लेता हूँ, जैसे कि ये हो चुका है अभी, तो मैं अभी दूसरे वाले फोटो में भी इसी तरह से उस फीचर को ऐड कर देता हूँ। तो मेरा ये जो दूसरा फोटो इसे में मैं स्टाइल्स में जाके अब क्या करूँगा कि इसमें थ्री डी जूम फीचर को इनेबल कर दूँगा। थ्री डी जूम फीचर को इसमें इनेबल करने के बाद अब मैं आपको बताऊँ कि आप इसके फोटोज़ को कैसे ट्रांजिशन में ला सकते हो, जैसे कि आपको वीडियोस में देखने को मिलता है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे एक प्लस आइकन आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं कि दोनों के दोनों फोटो मेरे अभी बन चुके हैं। अगर मैं प्ले करके वो दिखाऊंगा तो आपको दोनों के दोनों फोटो सिंक में मिल जाएंगे, जिससे कि ये थ्री डी जूम फीचर में आ चुका है। उसके बाद आप देखो कि यहाँ पे जैसे कि मैं क्लिक कर रहा हूँ तो एक के बाद एक फ़ोटो इसमें चल रहे हैं। अभी मुझे क्या करना है कि मैं इसे ट्रांजिशन में लाना है कुछ इस तरह से, जैसे कि मैंने अभी करके दिखाता हूँ। जैसे कि ये देखिए, ये देखिए फोटो में ट्रांजिशन अभी आपको देखने को मिलेगा इस तरह का। तो इस तरह का ट्रांजिशन देखने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको बीच में जो जॉइंट है आपको दोनों फोटोज़ के बीच में एक आपको बॉक्स मिल रहा होगा, आपको उसे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ट्रांजिशन के ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि आप किसी के भी एक को सिलेक्ट कर सकते हो, अपने अपने जो आपको पसंद है वो आप क्लिक कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक क्लिक करके आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह से काम करता है। तो जैसे मैंने क्लिक किया, ये ऑटोमेटिकली जनरेट कर लेता है इस ट्रांजिशन को। तो जैसे कि आप देख सकते हो, इसी तरह से आप दूसरे फीचर को भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे ट्रांजिशन है, तो मैं यहाँ पे लगाता हूँ कि पुलिंग का एक बहुत ही जो चल रहा है अभी, जो पुलिंग ट्रांजिशन, उसे लगाता हूँ। देखिए आप कैसा लग रहा है ये। तो इस तरह से आप अपने वीडियोस में बहुत सारे ट्रांजिशन लगा सकते हो, जिससे कि आपका वीडियो बहुत ही खूबसूरत बन जाता है इस थ्री डी जूम फीचर के आने के बाद। और एक बात, आप इस फीचर को, इस ऐप को बिना वीपीएन के यूज़ करने की कोशिश ना करें, क्योंकि अगर आप इसे यूज़ करने की कोशिश करोगे तो ये काम बिल्कुल नहीं करेगा। जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो अगर मैंने यहाँ पे वीपीएन को अगर मैं जाके यहाँ पे ऑफ कर देता हूँ, तो पहले मैं आपको यहाँ पे मैंने अपने वीपीएन को स्टॉप कर देता हूँ, डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ वीपीएन को डिस्कनेक्ट कर दिया है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि ये फीचर कैसे काम नहीं करता है अगर आपने इसे वीपीएन को ऑन कर नहीं रखा है। तो मैंने यहाँ पे फिर से एक फ़ोटोज़ को सिलेक्ट कर लेता हूँ और फोटोज़ को सिलेक्ट करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि थ्री डी जूम फीचर को इनेबल करने की कोशिश करता हूँ। अगर ये होता है तो आप देख लीजिए। तो जैसे कि मैंने फ़ोटोज़ को इंपोर्ट कर लिया है। अब मैं यहाँ पे जब क्लिक करके यहाँ पे मैं स्टाइल्स में जाके सब कोशिश करूँगा इसे करने की, तो ये पता नहीं ये डिस्कनेक्ट हो जाता है, फिर कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम दिखाता है आपको, शायद ये नेट, शायद ये रीजनल लॉक्ड है तो उससे शायद ये काम नहीं करता। जैसे कि मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके फ़ोटो को जब मैं यहाँ पे स्टाइल्स में जाके अब मैं थ्री डी जूम फीचर जब मैं क्लिक करूँगा तो ये कुछ देर लोड लेता है, फिर उसके बाद दिखाता है कि कुछ एरर दिखाता है ये। तो जिस तरह इस तरह का आपको एक एरर देखने को मिलेगा और ये काम बिल्कुल नहीं करेगा अगर आपने वीपीएन को यूज़ नहीं कर रखा है। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि इसलिए आपको टर्बो वीपीएन इंस्टॉल कर लेना है, क्योंकि ये फ्री में आपको मिल जाएगा और ये बहुत अच्छे से काम भी करता है। तो इस तरह से आप इस फोटोज़ को, अपने फोटोज़ को थ्री डी जूम फीचर में इनेबल कर सकते हो। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो please do like this video and subscribe this YouTube channel for more tech related videos. मैं इसी तरह के वीडियोस लाता रहता हूँ। Thank you.